हेलो एवरीवन, आज हम बना रहे हैं सभी की favourite all time favourite recipe. इसे जब भी मिले ना, कोई मना नहीं करता खाने में। और टेस्ट ऐसा कि आप एक बार बना लेंगे तो बार बार खाएँगे। और बहुत ही सिंपल रेसिपी है। देखते ही आपको अंदाज़ा मिल गया होगा कि आज की रेसिपी क्या है। आलू मटर की चटपटी सब्जी और पूड़ी, जो सब बच्चों की फेवरेट होती है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे और जो खड़े मसाले हैं ना, जैसे जीरा, तेज़पत्ता, लौंग, दालचीनी, इलायची, जो भी आपके पास खड़े मसाले अवेलेबल उसे डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हम प्याज डालेंगे। प्याज जब गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसमें हम फ्रेश मटर डालेंगे। इसे भी हम तड़के के साथ ही भूनेंगे ताकि बहुत सॉफ्ट हो जाए। तो कंटिन्यू हम प्याज के साथ ही तब मटर को भी भूनेंगे, जिससे हमें टाइम भी बचेगा और सब्ज़ी भी टेस्टी बनेगी। मसाले ऐड करेंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक हम पहले इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे मटर अच्छी तरीके से पक जाए। इसे कंटिन्यू हिलाते रहेंगे। हिलाने के बाद जब ये मसालों के साथ मटर भी पक जाएँगे और मसाले भी पक जाएँगे और टाइम भी हमारा सेफ हो जाएगा और बहुत ही स्वाद बनेगा। तो अब बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। ये मैंने टमाटर दो डाले हैं बड़े और खट्टे वाले, तो इसलिए आपके खट्टे ना हो तो आप चार भी ऐड कर लीजिएगा। तो इसे कंटिन्यू हिलाएँगे और तब तक पकाएँगे जब तक ये जो टमाटर डाला है ना वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट ना हो जाए। थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दीजिएगा ताकि मटर और टमाटर अच्छी तरीके से पक जाए। तो इसे कंटिन्यू हिलाएँगे और दो या तीन मिनट तक ही पकाएँगे ना तो बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाएँगे। देखिए कितनी ग्रेवी भी जैसे बन गए हैं। तो ये हमारे टमाटर और मटर अच्छी तरीके से पक चुके हैं और मसाले भी कंटिन्यू जो हमने डाले थे ना वो भी अच्छी तरीके से पक गए हैं। तो इसे हम थोड़ा सा और मैश कर देते हैं ताकि टमाटर ना ग्रेवी का रूप ले ले। ये मैंने चार से पाँच आप बॉयल आलू लिए हैं, इसे मैंने पहले ही उबाल लिया था। इसमें डालकर इसे कंटिन्यू मिलाएँगे ताकि मटर, टमाटर और मसालों के साथ अच्छी तरीके से मिल जाए। इसे हाई फ्लेम पे ही मिलाएँगे। जब ये सब्ज़ी आप टेस्ट करेंगे ना तो इतनी टेस्टी और पूड़ी के साथ तो इसका टेस्ट डबल ही हो जाता है। तो इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं, ज़्यादा नहीं पानी डालूँगी मैं, सिर्फ नॉर्मल एक कप ही डालूँगी। तो और हाई फ्लेम पे इसे कंटिन्यू हिलाएँगे ताकि इसमें जल्दी से उबाल आ जाए और खाने में भी टेस्ट बना रहे। और जब भी हम इसमें पानी ऐड करें तो गर्म पानी डालेंगे ताकि जो हम हमारी सब्ज़ी का रंग है ना बहुत ही अच्छा आएगा और देखिए और जल्दी उबाल भी आ जाएगा। ये हमारी सुपर टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार है। टाइम भी नहीं लगा बनाने में और ये जल्दी से बनकर तैयार भी हो गई। तो इसमें अब गरम मसाला और कस्तूरी मेथी डालेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और खाने में भी जब कस्तूरी मेथी आलू की सब्ज़ी में डल जाए ना तो बहुत ही अच्छा लग टेस्ट आता है। इसे कंटिन्यू हिलाएँगे। हिलाने के साथ इसे ज़्यादा देर नहीं पकाएँगे, दो या तीन सेकंड ही पकाएँगे ताकि गरम मसाला और कस्तूरी मेथी का स्वाद सब्ज़ी में आ जाए। अब ये हमारी सुपर टेस्टी Aloo matar ki sabji बनकर तैयार है। कंटिन्यू इसे हिलाएँगे। आप देख सकते हैं Aloo matar की जो सब्ज़ी बनाई है ना, वो टाइम भी नहीं लगा बनाने में और बहुत ही टेस्टी झटपट बनकर तैयार भी हो गई है। ऊपर से मैंने दो हरी मिर्च को इस तरीके के बीच चीरा लगा के काट लिया तो इसे भी डाल देंगे और खूब सारा धनिया। धनिया के बिना तो कोई सब्ज़ी अधूरी है, तो इस तरीके से डालकर ये हमारी सुपर टेस्टी Aloo matar ki sabji बनकर तैयार है। जब भी मन करे इसे झटपट बनाइए और ये सब्ज़ी ऑलरेडी बनकर तैयार है तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे। और देखिए ये कितनी टेस्टी और यम्मी दिखाई दे रही है। आप इसे ब्रेकफास्ट में, इवनिंग में जब भी मन करे इसे तुरंत बनाइए। ये मैं ये मैंने लंच में बनाई थी क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है ना, हमेशा चटपटा खाने का मन करता है, तो इस तरीके से सब्ज़ी आप बनाइए और इंजॉय कीजिए। आट ये मैंने आटे में नमक और अजवाइन डालकर पहले ही मल के रख दिया था, क्योंकि पूड़ी बनाने से आधे घंटे पहले आटा मल के रख देंगे तो पूड़ी हमारी बिल्कुल करारी और सॉफ्ट बनेगी और एक भी पूड़ी ना बिना फूले नहीं रहेगी। इस तरीके से देखिए, जैसे नॉर्मल पूड़ी बनाते हैं ना, उसी तरीके से हम पूड़ी को बेल लेंगे। बेलने के बाद फ्राई पैन में हमने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था, तो एक एक करके सभी पूड़ी को डालेंगे ना तो देखिए एक भी पूड़ी हमारी बिना फूले नहीं रहेगी और झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। जब तक तेल गर्म ना हो ना तो पूड़ी बनाने में मज़ा नहीं आता। देखिए तेल हमारा कितना धुएंदार गर्म है, तो इस तरीके से आप एक एक करके सभी पूड़ी को डालेंगे ना तो सारी पूड़ियाँ इस तरीके से फूलेगी भी और झटपट बनकर तैयार हो जाएगी। और बच्चों को जब इस तरीके से पूड़ी और Aloo matar ki sabji देंगे ना तो लंच में या ब्रेकफास्ट में कभी भी, तो वो बहुत ही टेस्ट लेके खाएँगे। और ये देखिए पूड़ी भी कितनी करारी बनी हुई है। तो इस तरीके से एक एक करके हम निकाल लेंगे। नेक्स्ट प्रोसेस के लिए चलते हैं। तो सर्विंग प्लेट में जब इस Aloo matar ki sabji को डाल रहे हैं तो देखिए कितना यमी, ऊपर से रायता बूंदी का, वाह मज़ा आ जाए। और एक एक करके जब हम पूड़ी को सर्व कर रहे हैं ना तो देखने में कितना यमी, तो समझ लीजिए खाने में कितना टेस्टी होगा। ये हमारी सुपर टेस्टी थाली बनकर तैयार है। इसे आप नॉर्मल कभी भी बनाइए, ये ऑल टाइम फेवरेट रेसिपी है। और पूड़ी के लिए तो बच्चों की दीवानगी इतनी है नहीं कि जब भी मन करे आप उन्हें ये बता दीजिए कि आज पूड़ी बन रही है, तो वो सारे काम जल्दी जल्दी कर लेंगे और हमें एक्स्ट्रा मेहनत भी उन्हें खिलाने में नहीं लगेगी। फटाफट बनाकर इस तरीके से देंगे तो ये बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट लेके भी खाएँगे। और मेरे घर में चाहे बच्चे हो या बड़े, मेरे हस्बैंड की भी ये फेवरेट थाली है। रेसिपी अच्छी लगी तो एक बार इसे इस तरीके से बनाइए और टेस्ट इतना अच्छा कि कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपने इस रेसिपी को बनाया और ट्राई भी किया तो कैसी बनी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट्स और शेयर कीजिए।